हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। मैं हूं महिमा और आज हम जा रहे हैं सॉल्व करने वर्कशीट नंबर 27। आज का विषय है हमारा हिंदी और आज हमें मिला है व्याकरण का टॉपिक। हमारा टॉपिक है संधि। क्या टॉपिक मिला हुआ है हमें? संधि। संधि बहुत ही इंटरेस्टिंग और मजेदार टॉपिक है। संधि है क्या एक्चुअल में? अगर आप वर्ड को ध्यान से सुनेंगे और समझेंगे, बोल कर देखेंगे तो आपको थोड़ा रियलाइज हो जाएगा कि इस वर्ड का मीनिंग क्या होता है। संधि, संधि का मतलब होता है एक तरीके से समझौता। जब दो आ, जैसे हम सुनते हैं, एक एग्जांपल मैं आपको देती हूँ, हम सुनते हैं कि इन दो देशों के बीच में पहले लड़ाई चल रही थी और अब क्या हो गई, संधि हो गई। संधि हो जाने का अर्थ फिर समझ में आ गया आपको कि अब वो दोनों मिल गए, ठीक है। मिलने का मतलब हो गया संधि, यानी कि दो लोगों के बीच में जब समझौता हो जाता है और दोनों लोग मिल जाते हैं तो उसको कहा जाता है संधि। तो नाम से ही पता चल गया संधि होती क्या है। चलिए डिस्कस करते हैं आज का टॉपिक संधि। संधि सम प्लस धी का अर्थ, सम प्लस धी मिला के संधि बनता है, ठीक है। सम एक वर्ड है, अगर उसमें हम धी ऐड करते हैं तो वो बन जाता है संधि, ठीक है। और संधि का अर्थ क्या होता है? मेल या योग, समझौता। जो मैंने अभी आपको बताया कि संधि का अर्थ होता है मेल, योग या समझौता। जब मेल या समझौता दो विचारों और वस्तुओं में होता है तो एक नया रूप बनाता है। जैसे दो विभिन्न अंगों को मिलाने से तीसरा नया रंग बन जाता है, उसी तरह दो अक्षरों ने भी, दो अक्षरों के भी आपस में मिलने से एक नए वर्ण बनते हैं, ठीक है। तो आपको याद रखना है, जैसे कि हम क्या करते हैं, येलो मिलाते हैं और रेड मिलाते हैं, रेड कलर और येलो कलर आप मिला देते हो तो क्या बन जाता है, ऑरेंज कलर बन जाता है, तीसरा नया कलर इन्वेंट हो जाता है ना। बिल्कुल इसी तरीके से संधि होती है। जब दो नए नए अक्षरों को, यहाँ पे शब्दों की बात नहीं हो रही है, अक्षरों की बात हो रही है। संधि में एक्चुअल में जो रोल होता है वो अक्षरों का होता है, शब्दों का नहीं होता है, ठीक है। तो इस बात पर आपको बहुत ज्यादा ध्यान देना है। अक्षर मतलब जैसे क, ख, ग, ये अक्षर होते हैं, ठीक है। और शब्द क्या होते हैं, जैसे पानी, ये शब्द है एक, इस क्योंकि इसमें दो या दो से अधिक अक्षर मिलके शब्द बनाते हैं ना, शब्दों और अक्षरों में आप कंफ्यूज मत होना, ठीक है। तो जो संधि होती है वो एक्चुअल में अक्षरों पर बेस्ड होती है, जो अक्षर होते हैं उन पर बेस्ड होती है। तो संधि क्या करती है, अक्षर को हम वर्ण भी बोलते हैं। तो दो वर्णों के मेल से जब नया शब्द बनता है या नया वर्ण बनता है, ठीक है, दो वर्णों के मेल से नया वर्ण बनता है तो उस वर्ण को हम संधि कहते हैं, ठीक है। जैसे कि आप देखो छोटा आ और छोटा आ, छोटा आ और छोटा आ दोनों को मिला देंगे तो क्या बन जाएगा, बड़ा आ, ठीक है। ऐसे ही छोटी ई प्लस छोटी ई इज इक्वल टू बड़ी ई, ठीक है। तो इस तरीके से बनती है हमारी संधि। इसका याद रखना है कि इसमें वर्णों का मेल किया जाता है, यानी कि दो शब्द होते हैं, पहले शब्द का जो सबसे लास्ट लेटर होता है और जो दूसरा शब्द होता है उसका पहला लेटर। जब दो चीजों को आप ज्वाइंट करोगे तो पहले का आखिरी और दूसरे का पहला वहीं से तो ज्वाइंट होगा, तो वहां का पहले शब्द का आखिरी और दूसरे शब्द का पहला लेटर जो होता है, वर्ण जो होता है, उसको जब जोड़ा जाता है आपस में तो उससे जो नया वर्ड क्लियर, सॉरी, उससे जो नया वर्ण क्लियर बनता है उसी वर्ण को कहा जाता है संधि, क्योंकि वो संधि का क्रिएटर होता है, उसी से संधि क्रिएट होती है।
तो मैंने आपको बताया हम अपनी बातचीत के लिए मिलकर नया रूप धारण कर लेते हैं। जैसे दो वर्णों, स्वर या व्यंजन, आपको पता है हमारे जितनी वर्णमाला है उसमें दो ही तरह के शब्द होते हैं, स्वर और व्यंजन। स्वर क्या होते हैं? जो हमारे अ, अ, इ, ई, उ, ऊ होते हैं, ये हमारे स्वर होते हैं। और व्यंजन क्या होते हैं? क, ख, ग, क वर्ग, ट वर्ग, च वर्ग, ये हमारे क्या होते हैं? व्यंजन होते हैं। तो स्वर और व्यंजन के परस्पर मेल से होने वाले विकार परिवर्तन को, विकार मीन्स परिवर्तन यानी चेंज जो आता है, परिवर्तन को संधि कहते हैं। जब दो वर्णों का मिलन अत्यंत निकटता के कारण होता है तब उनमें कोई ना कोई परिवर्तन होता है, ठीक है, कोई ना कोई परिवर्तन होता है और वही परिवर्तन संधि के नाम से जाना जाता है। जैसे सूर्य प्लस उदय, ठीक है, अब आप देखेंगे सूर्य प्लस उदय इज इक्वल टू सूर्योदय, संधि है, ठीक है। तो सूर्य और उदय दो शब्द थे, सूर्य का मतलब सूरज और उदय का मतलब निकलना, ठीक है, सूरज का निकलना। तो सूर्य, सूर्य का आखिरी या के बाद कौन सा लेटर आ रहा है? सूर्य, ठीक है, और उदय, उदय का उ, तो इस तरीके से अ और उ मिला, सूर्य में आखिरी में अ की साउंड आ रही है और उदय में उ की साउंड आ रही है, जब अ और उ मिल गए तो ओ बन गया, ठीक है, तो इसका हो गया सूर्योदय, समझ गए आप। तो इस तरीके से इसको बनाते हैं। इसमें सूर्य शब्द के अंतिम वर्ण स्वर के रूप में अ और दूसरे पद का पहला वर्ण उ है, उन दोनों को मिलाकर बनता है ओ। आ और उ मिलकर क्या बनता है? ओ। ओ बन गए तो स्वर क्या हो गया इसमें? इसमें एक नया वर्ड क्रिएट हो गया ओ, जो ओ क्रिएट हुआ उससे हमारी संधि का वर्ड बना सूर्योदय, ठीक है। इस तरीके से समास करते समय कई बार संधि भी हो जाती है। कई बार हम जब समास करते हैं ना, समास बनाते हैं, समास विग्रह करते हैं, तो उसमें भी संधि का प्रयोग होता है। पदों को मूल रूप से अलग कर देना संधि विच्छेद है, यानी कि जो शब्द है, एक शब्द सूर्योदय है, ये हो गया हमारा संधि, और अगर इसको हम सेपरेट अलग अलग कर दे फिर से वापस, है ना, सूर्य को अलग कर दे, उदय को अलग कर दे, तो उसे कहते हैं संधि विच्छेद। विच्छेद मतलब अलग करना, तो संधि विच्छेद मतलब अलग करना और संधि मतलब अलग अलग शब्दों को जोड़ना। समझ गए ये बात? संधि और संधि विच्छेद में कोई डाउट नहीं है मुझे लगता है आप सभी को। पदों को मूल रूप से अलग कर देना संधि विच्छेद है। जैसे अत्यधिक, अत्यधिक को हमने अलग अलग कर दिया, अति प्लस अधिक, अत्यधिक, ठीक है, तो अत्यधिक संधि है और अति प्लस अधिक क्या हो गया? संधि विच्छेद हो गया। समास में दो पदों को अलग करने को समास विग्रह कहा जाता है। तो उसमें क्या है? समास और समास विग्रह होता है। यहाँ पर क्या होता है? संधि और संधि विच्छेद होता है। चलिए आगे देख लेते हैं संधि और विच्छेद। तो सबसे पहले सेंटर वाला पार्ट, ये वाला जो पार्ट है ना, इसको देखिए बिल्कुल सेंटर में। वर्णों के आधार पर संधि के तीन भेद हैं। वर्णों के आधार पर संधि के तीन भेद होते हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। कौन कौन सी? स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। तो तीन तरह के वर्णों के आधार पर जो संधि होती है वो तीन प्रकार की होती है, स्वर संधि, विसर्ग संधि।
तो तीन संधि आपको पता चल गई, स्वर संधि, व्यंजन संधि एंड विसर्ग संधि। अब हम देख लेते हैं जो स्वर संधि होती है उसके भी भेद होते हैं। सबसे पहले संधि के तीन भेद होते हैं, स्वर, व्यंजन और विसर्ग संधि। फिर स्वर संधि के भी भेद होते हैं, ठीक है। तो स्वर संधि के भेद हम बेसिकली आज के इस टॉपिक में डिस्कस करेंगे। तो स्वर संधि के भेद कितने होते हैं, अब आगे देख लीजिए, सेंटर वाला जो पार्ट है मैं जिसको जूम कर रही हूँ ध्यान से देखिए, स्वर संधि के पांच भेद होते हैं। स्वर संधि के पांच भेद होते हैं। हिंदी में स्वर ग्यारह होते हैं। इनके आपस में जुड़ने की कितनी स्थितियां हो सकती हैं उसी के आधार पर यह पद भेद है। यानी कि स्वर जो होते हैं वो ग्यारह होते हैं, तो स्वर को अलग-अलग तरीके से जोड़ा जाता है। तो जितने ये ग्यारह स्वर जो होते हैं जितने तरीके से जुड़ सकते हैं, जितनी उनकी स्थितियां बनती हैं उसके आधार पर इसके पांच भेद होते हैं। इन भेदों के नाम संधि के बाद प्राप्त परिवर्तन, परिवर्तित स्वरों के आधार पर रखे जाते हैं। यानी कि संधि जो होती है, जो स्वर होते हैं जब उनको मेल किया जाता है तो उससे जो परिवर्तन होता है उनके परिवर्तन के आधार पर इनके नाम रखे गए, भेदों के नाम उनके आधार पर रखे गए। यानी कि संधि में होने वाले परिवर्तनों के आधार पर इनके नाम रखे गए। जैसे ए ओ, ये क्या है, ए ओ को गुण और ओ औ को वृद्धि स्वर भी कहा जाता है, इसलिए इन संधियों के नाम गुण और वृद्धि है, ठीक है। इसलिए इनके नाम क्या है, गुण और वृद्धि, जिसमें गुण मतलब गुण मतलब बदलाव आ जाते हैं, उनके गुणों में बदलाव आ जाते हैं तो गुण संधि, ठीक है। और वृद्धि संधि मतलब जिसमें दीर्घ, पहले कम आवाज आती थी और फिर बाद में ज्यादा आवाज आने लगती है, बड़ा शब्द बन, बड़ा वर्ण बन जाता है, तो उसको बोलते हैं दीर्घ संधि। तो देखो दीर्घ स्वर आपको कुछ एग्जाम्पल में दे रखे हैं। दीर्घ स्वर जिसपे एरो का आपने देखा एरो लगा हुआ है वो दीर्घ है। जैसे छोटा आ वो दीर्घ नहीं है, लेकिन बड़ा आ क्या है, दीर्घ। क्योंकि आपने देखा छोटा आ जब हम पढ़ते हैं तो बोलते हैं अ, लेकिन बड़ा बोलते हैं तो बोलते हैं आ, तो बड़े में ज्यादा टाइम लग रहा है ना, दीर्घ मतलब होता है लंबा, लंबा समय लगता है जिसमें, ठीक है। तो दीर्घ स्वर वो होता है जिसमें लंबा समय यानी ज्यादा समय लगता है। तो बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा उ, बड़ा ए, छोटा ए, ओ, औ, ए, ए, ओ, औ, इन चारों को लिया गया, बाकी सबके बड़े बड़े लिए गए, मतलब बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा उ, लेकिन ए, ए, ओ, आओ चारों लिए गए। अच्छा आप सोचेंगे क्यों लिया गया ऐसा? <clears throat> ऐसा इसलिए लिया गया क्योंकि ए, ए, ओ, आओ ये पहले से दो स्वरों को मिला के बना हुआ है, ठीक है, पहले से दो स्वरों को मिला के बना हुआ है, इसलिए इसमें इन चारों को लिया जाता है, इन चारों को दीर्घ संधि में काउंट किया जाता है। तो ये जो लेटर जिसपे एरो लगे हुए ये सारे क्या हैं, ये सारे हैं हमारे दीर्घ स्वर। कौन से हैं, दीर्घ स्वर, ठीक है।
और जो हमारा अंगा खाली जिसको हम बोलते हैं, इसमें विसर्ग लगा होता है, तो ये है हमारा विसर्ग। विसर्ग तो आपको पता है लास्ट में दो बिंदियां लगती है उसे विसर्ग बोलते हैं, तो ये है हमारा विसर्ग। अब आप देखो आपको यहाँ पे क ख ग दे रखा है, तो कवर्ग, कवर्ग मतलब होता है क ख ग घ ड़, ये है हमारा कवर्ग। ऐसे ही चवर्ग, टवर्ग, तवर्ग, पवर्ग आपको दे रखा है। ये आपको टिप्स पे लर्न होने चाहिए, ये सब आपको क्या होना चाहिए, टिप्स पे लर्न होना चाहिए, क्योंकि ये संधि के लिए बहुत इंपॉर्टेंट भी होता है और बेसिकली याद रखना भी जरूरी होता है, क्योंकि अगर हम किसी लैंग्वेज को, किसी भाषा को, हिंदी भाषा को सीखते हैं तो उसकी वर्णमाला हमें जरूर पता होनी चाहिए। किसी भी भाषा की वर्णमाला को याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तब आपको उस भाषा का महत्व समझ में आता है। इसलिए आपको इस वर्णमाला को समझना और याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद देखो अंतस्थल वर्ग। अंतस्थल वर्ग कौन से होते हैं, य, र, ल, व। ये जो आपको लास्ट वाले दे रखे हैं ना, क वर्ग, च वर्ग, तो भाई चलो आप लोगों को याद भी रहता है और कई बार आप भूल भी जाते हो, लेकिन अंतस्थ वर्ग, ऊष्म वर्ग, संयुक्त वर्ग, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और फ्यूचर में आपके बहुत काम आने वाले हैं, क्योंकि फ्यूचर में अगर आप कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम दोगे, आप बड़े होगे, बहुत सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम दोगे, आपको गवर्नमेंट जॉब चाहिए या फिर आप किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, कोई भी एग्जाम ब्रेक करने के लिए जो आप कॉम्पिटिशन एग्जाम देते हो, याद रखना कॉम्पिटिशन एग्जाम में हिंदी मस्ट होती है, ठीक है, और उसमें ये चीजें जरूर पूछी जाती हैं, ठीक है। इसमें कंपलसरी है कि ये आपका सिलेबस है और ये चीजें आपको कंपटीशन एग्जाम में हमेशा पूछी जाएंगी। ऐसे कोई भी लेटर दे दिया जाएगा, पूछा जाएगा क्या ये अंतस्थ वर्ण है या इनमें से कौन सा अंतस्थ वर्ण है, तो आपको बताना पड़ेगा ये कौन सा ऊष्म वर्ण है, तो वो आपको बताना पड़ेगा, ठीक है। आप देखेंगे कई सारे ऐसे हैं जो आपके टीचर्स हैं, टीचर बन चुके हैं, पर उनको फिर भी कंफ्यूजन होता है। क्यों होता है? क्योंकि वो भी भूल जाते हैं। तो ये आप अभी से रट लीजिए ताकि भविष्य में आप ना भूलें, क्योंकि इस उम्र में अगर आपने याद कर लिया तो भविष्य में आप भूल नहीं सकते, कोई आपको भुला नहीं सकता। अंतस्थ वर्ण तो कौन कौन से होते हैं? चार होते हैं सिर्फ, य, र, ल, व। ऊष्म वर्ण कौन से होते हैं? श, स, श, श, स, ह, ठीक है। उसके बाद है संयुक्त वर्ण। संयुक्त मतलब होता है, संयुक्त नाम से ही पता चल रहा है, दो वर्णों के मिलाने से या तीन वर्णों के मिलाने से एक नया वर्ण क्रिएट होता है, उसको संयुक्त वर्ण बोलते हैं। यानी दो या तीन वर्ण जिसमें मिले हो फिर कोई नया वर्ण बना, उसे संयुक्त वर्ण बोलते हैं। जैसे कि छ से क्षत्रिय, त्र, ज्ञ, श्र, ये जो है ये दो या दो से अधिक वर्णों को मिला के बने हुए, इसलिए इनको संयुक्त वर्ण कहा जाता है। तो यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया। अब हम बात करते हैं संधि की। तो तीन संधि हमने पढ़ी, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। तो आप आज हम आज के टॉपिक में बेसिकली सिर्फ स्वर संधि पढ़ेंगे। आपने देखा स्वर संधि को हाईलाइट किया गया है, क्यों किया गया है? क्योंकि आज के टॉपिक में हम सिर्फ स्वर संधि पढ़ने वाले। वैसे व्यंजन संधि और विसर्ग संधि का जो पार्ट है वो छोटा छोटा है, स्वर संधि ही सबसे ज्यादा बड़ा है और स्वर संधि ही बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पर्पज से। तो चलिए हम देख लेते हैं अपना स्वर संधि। स्वर संधि के हमने पढ़े कि पांच भेद होते हैं, स्वर संधि के भी पांच भेद होते हैं। तो सबसे पहला भेद होता है स्वर संधि का सबसे पहले हम स्वर संधि की डेफिनेशन देख लेते हैं। स्वर के आधार के साथ, सॉरी, स्वर के साथ स्वर वर्ण मेल से, ठीक है, स्वर के साथ स्वर वर्ण के मेल से जो विकार या रूप परिवर्तन होता है उसे स्वर संधि कहते हैं, ठीक है। यानी कि जब दो स्वर मिल जाते हैं तो उससे जो तीसरा नया स्वर बनता है उसी को स्वर संधि कहते हैं। जैसे आप यहाँ देखिए एग्जाम्पल में दे रखा है विद्या प्लस आलय। विद्या दा, आपने देखा विद्या का आखिरी लेटर क्या है, आ की मात्रा लगी हुई यानी कि बड़ा आ, तो विद्या के आखिर में क्या है, बड़ा आ, और आलय के पहला शब्द क्या है, बड़ा आ, यानी कि आपको देखना है पहले शब्द का आखिरी और दूसरे शब्द का पहला लेटर, दोनों लेटर को आपको मिलाना है और तीसरा देखना है आपने क्या बनता है। तो ये कुछ वर्ण मैं आपको बता देती हूँ जो आपको याद रखना है। छोटा आ छोटा आ मिलके हमेशा बड़ा आ बनता है, और छोटा आ बड़ा आ मिलके भी बड़ा आ बनता है, और बड़ा आ छोटा आ मिलके भी बड़ा आ बनता है, ठीक है। यानी कि एक बड़ा आ होगा अगर और दूसरा छोटा आ होगा तो मिलके बड़ा आ बन जाएगा, और दोनों छोटे होंगे तो भी मिलके बड़ा आ बनेगा। तो इस बात का हमेशा आपको याद रखना है। ऐसे ही ई में होता है, छोटी ई प्लस छोटी ई इज इक्वल टू बड़ी ई, छोटी ई प्लस बड़ी ई इज इक्वल टू बड़ी ई, और बड़ी ई प्लस छोटी ई इज इक्वल टू बड़ी ई। ऐसे ही ऊ में भी होता है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, विद्या प्लस आलय, विद्या का लास्ट में क्या आ रहा है, बड़ा आ, और आलय का पहला शब्द क्या है, बड़ा आ, पहला अक्षर क्या है, बड़ा आ, तो दोनों को बड़ा आ और बड़ा आ मिला के बड़ा आ ही बनेगा। तो अब क्या हो गया, विद्यालय, ठीक है। ऐसे देखो मुनि, मुनि ना में कौन सी मात्रा है, छोटी की है ना, तो मुनि में क्या हो गया, छोटी, ठीक है, ना में क्या हो गया, छोटी, तो मुनि यानी छोटी ई, और इंद्र, इंद्र में भी छोटी, तो छोटी ई और छोटी मिला के क्या हो गई, बड़ी ई हो गई, इसलिए मुनींद्र। तो ना पे कौन सी मात्रा आ गई, बड़ी ई की मात्रा आ गई। ये क्लियर हो गया होगा आई थिंक आपको कि छोटी ई और छोटी ई मिला के बड़ी ई बन गई। ऐसे ही अगर ऊ की बात करें तो छोटा ऊ और छोटा ऊ मिला के बड़ा ऊ बन जाएगा। अब देखो कवि, कवि में व पे कौन सी मात्रा लगी हुई है, छोटी ई की मात्रा लगी हुई है। छोटी ई का मतलब यहाँ पे छोटी ई है, ठीक है, तो लास्ट में क्या हो गया, छोटी ई। एंड ईश्वर, ईश्वर में देखा आपने बड़ी ई लगी हुई है, तो यानी छोटी ई और बड़ी ई। तो मैंने अभी आपको बताया छोटी ई और बड़ी ई को मिला के भी क्या बनेगा, बड़ी ई ही बनेगा। तो कवीश्वर, कवीश्वर में देखा आपने व में बड़ी ई की मात्रा लग गई, क्यों, क्योंकि छोटी ई प्लस बड़ी ई इज इक्वल टू बड़ी ई। आगे देखो महा प्लस ईश, महा में आ है, महा में बड़ा आ है, आ की मात्रा मतलब बड़ा आ, ठीक है, तो महा, महा में बड़ा आ है, और ईश यानी बड़ी ई, यानी कि बड़ा आ और बड़ी ई मिलके क्या बनता है, ए बन जाता है। ई और आ मिलके क्या बनता है, ए बन जाता है। अ plus E is equal to A, ठीक है, तो महा plus Ish is equal to Mahesh. समझ में आ गया। तो ये था स्वर संधि का एग्जाम्पल। आगे देख लेते हैं स्वर संधि का पहला भेद। तो स्वर संधि के पांच भेद होते हैं। पहला क्या होता है, दीर्घ संधि। नाम से ही पता चल रहा है दीर्घ, यानी कि जिसमें लंबा समय लगे उसे दीर्घ कहते हैं। तो दीर्घ संधि, इसमें दो सवर्ण, सवर्ण मतलब होता है एक जैसे वर्ण, उसको सवर्ण बोलते हैं। इसमें दो सवर्ण या सजातीय स्वर, चाहे वह लघु हो या दीर्घ हो। लघु कौन से होते हैं? जैसे अ, इ, उ, ये लघु होते हैं। और दीर्घ कौन से होते हैं? बड़ा आ आ, ई, उ, ये लघु होते हैं। तो सॉरी ये दीर्घ होते हैं। लघु जो छोटे वाले होते हैं और दीर्घ जो बड़े वाले होते हैं। तो सजातीय चाहे वह लघु हो या दीर्घ, वे मिलकर दीर्घ हो जाते हैं। यानी कि छोटे वाले अगर दो छोटे मिलेंगे तो भी बड़ा होगा, एक छोटा एक बड़ा मिलेगा तो भी बड़ा होगा, दो बड़े मिलेंगे तो भी बड़ा होगा। ये तीन चीजें आपको याद रखनी है। तो ये मिलकर दीर्घ हो जाते हैं। यदि अ, आ, इ, ई, उ, ऊ और ऋषि के बाद भी वे ही ह्रस्व या दीर्घ स्वर आए तो दोनों मिलकर क्रमशः आ, ई, उ, ऋषि हो जाते हैं। जैसे देखो एग्जाम्पल देखो तो आपको ज्यादा बेटर समझ में आएगा। छोटा आ प्लस बड़ा आ इज इक्वल टू बड़ा आ। मैंने ये चीज अभी आपको थोड़ी देर पहले बताई थी, छोटा आ प्लस बड़ा आ मिलके बड़ा आ बन जाएगा। तो भोजन प्लस आलय, भोजन न, हर लेटर के लास्ट में क्या होता है? अ होता है। तो भोजन न, न आपने न बोला ना, सुन के साउंड पता चल रहा है ना आपको, न आ आ रहा है ना इसमें, तो यानी कि न में छोटा आ है और आले में बड़ा आ है, छोटा आ बड़ा मिलके बड़ा आ बन गया। तो भोजन प्लस आलय इज इक्वल टू भोजनालय। ऐसे ही विद्या प्लस अर्थी, विद्या में बड़ा आ है, विद्या बड़ा आ है और अर्थी में छोटा आ है, तो बड़ा आ और छोटा मिलके बड़ा आ बन गया विद्यार्थी। ठीक है, ऐसे गिरी प्लस इंद्र, गिरी, गिरी र में देखा आपने छोटी की मात्रा, तो यानी कि छोटी है, और इधर भी देखा आपने इंद्र में छोटी है, तो दो छोटी मिलके बड़ी ही बन गई, तो Giri plus Indra is equal to Girindra. ऐसे ही देखो प्रित, तो प्रित में आपने देखा छोटा, एंड ऋण, ऋण में आपने देखा ऋण जो है एक संयुक्त व्यंजन है, तो जब संयुक्त व्यंजन मिला र के साथ तो क्या बन गया? पितृण। ठीक है, संयुक्त व्यंजन मिला इसके साथ तो क्या बन गया? पितृण। ऐसे एक और एग्जाम्पल देखो, साथ में लिखा हुआ है अत्र प्लस अभाव, अत्राभाव। ठीक है, अत्र प्लस अभाव, अत्राभाव। अत्र में अ आ रहा है, त्र, त्र में अ आ रहा है और अ, अभाव में अ। ठीक है, तो दो छोटे या मिलके बड़े अ बन गए, इसलिए अत्राभाव। भानु प्लस उदय, ठीक है, भानु में छोटा उ आ रहा है और उदय भी छोटा उ, उदय का छोटा उ है ना, और भानु का लास्ट में छोटा उ आ रहा है, छोटे उ की मात्रा है न में, तो छोटा उ छोटा उ मिलके बड़ा उ बन गया, इसलिए भानुदय बड़े उ की मात्रा हो गई। समझ में आ गया। अब हम देखते हैं अगला एग्जाम्पल। इसका अगला भेद होता है गुण संधि, जिसमें गुण में परिवर्तन आता है उसको गुण संधि बोलते हैं। जैसे कि अ, आ, ई, अ, आ के साथ ई, ई का मेल होने पर ए बन जाता है। ठीक है, आपको पता होना चाहिए आ और ई के मिलने से ए बन जाता है। ऐसे ही उ, उ का मेल होने पर ओ बन जाता है तथा ऋषि का मेल होने पर अर हो जाता है। तो इससे गुण संधि कहा जाता है। संधि आपको इसलिए भी समझना जरूरी है, ये संस्कृत के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है और हिंदी के लिए भी। और संस्कृत और हिंदी में बस थोड़े से दो तीन रूल ऐसे होते हैं जो अलग होते हैं, बाकी संधि के सेम रूल होते हैं। तो आपको ये चीजें याद रखनी है, दोनों सब्जेक्ट के लिए आपको हेल्प हो जाएगी। ठीक है, तो गुण संधि की बात करते हैं। अब गुण संधि में देखिए, तो गुण संधि में ऋषि का भी आपको ध्यान रखना है। इसमें ऋषि जो अर यूज होता है बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आता है और इसमें बच्चे हमेशा गलत कर देते हैं। ठीक है, तो देखिए इसके एग्जाम्पल देख लेते हैं, ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। महा प्लस उत्सव, महा, महा में लास्ट में क्या आ रहा है, बड़ा आ आ रहा है, उत्सव में छोटा उ आ रहा है, तो बड़ा आ और छोटा उ मिलके क्या बन गया, ओ बन गया, ठीक है। बड़ा आ और छोटा उ मिलके क्या बन गया, ओ बन गया। तो महा प्लस उत्सव इज इक्वल टू महोत्सव। ऐसे ही गंगा प्लस उर्मी, गंगा में आ है, गंगा में बड़ा आ है और उर्मी में बड़ा उ है, तो बड़ा आ और बड़ा उ मिलके बड़ा क्या बन गया, ओ बन गया, ओ से ओखली वाला ओ बन गया। तो गंगा प्लस उर्मी गंगोर्मी, ठीक है। ऐसे ही देव प्लस ऋषि, देव, देव में अ आ रहा है, ठीक है, और ऋषि आपको पता है, तो अ और ऋषि मिलके क्या बन जाता है, अर बन जाता है, तो इसलिए देव ऋषि, ठीक है। ऐसे ही देखिए देव प्लस इंद्र देवेंद्र, देव प्लस ईश देवेश, चंद्र प्लस उदय चंद्रोदय। तो यहाँ तक आई थिंक आपको अच्छे से समझ में आ गया है। आगे देख लेते हैं वृद्धि संधि। वृद्धि मतलब जिसमें बढ़त हो जाती है उसे वृद्धि संधि कहते हैं, ठीक है। अ आ के मेल ए ए के साथ होने से ए बन जाता है, ठीक है। उसने बोला है आ और आ के मेल, मेल को अगर ए और ए के साथ करेंगे तो क्या बन जाएगा, ए और ए के साथ करेंगे तो ए बन जाएगा, ठीक है। तथा ओ और ओ के साथ होने से औ बन जाएगा, ओ और ओ के साथ होने से औ बन जाएगा, किसका, आ का, ठीक है। तो औ में परिवर्तित हो जाएगा। संधि बहुत से शब्द सामान्य जीवन में प्रयोग नहीं किए जाते। संधि के बहुत सारे शब्द ऐसे होते हैं जो हमारे रियल लाइफ में डेली यूज में बहुत ज्यादा इस्तेमाल नहीं होते। जैसे देखो परम प्लस औषध परमौषध, ठीक है, परम प्लस औषध, परम में म में लास्ट में अ आ रहा है और औषध में औ, तो क्या है ये आपका अ और ओ, औ मिलके औ बन गया, ठीक है, परमाौषध। ऐसे ही महा प्लस ओजस्वी, महा में बड़ा आ और ओजस्वी में ओ, तो बड़ा आ और ओ मिलके क्या बन गया, महा ओजस्वी, ठीक है। ऐसे अ और ए के मेल से कुछ आपको दे रखे एग्जाम्पल्स, जैसे एक प्लस एक, ठीक है, तो क में अ आ गया और ए, तो अ और ए मिलके क्या बन गया, एक एक। एक एक जो है ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, बहुत बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आता है, बहुत बार आता है कि एक एक का जो है ये संधि विच्छेद करके दिया होता है, उसमें चार ऑप्शंस होते हैं, आपको टिक करना होता है। आप फ्यूचर में, आपको पता है आजकल जो एजुकेशन सिस्टम चेंज होने वाला है, तो कॉम्पिटिशन एग्जाम आपको आफ्टर ट्वेल्थ कई सारे देने पड़ेंगे फ्यूचर में एजुकेशन के लिए, तो वो सारी चीजों के लिए आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा संधि। संधि एक ऐसा टॉपिक है जो ग्रेजुएट होने के बाद, पोस्ट ग्रेजुएट होने के बाद भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको पढ़ना पड़ता है, ठीक है। जब हम भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम पार्टिसिपेट करते थे तो हम भी पढ़ते थे, कई बार हम अभी भी पढ़ते हैं, तो इन बातों का ध्यान रखना है, ठीक है। जो आ, मतलब आप अगर संधि को बहुत अच्छे से समझ गए तो आप ये याद रखो फ्यूचर में ये आपके बहुत काम आने वाला है, बस, ठीक है, एक सिंपल सी बात।
चलिए देखते हैं आगे संधि का हमारा तीसरा चौथा प्रकार। संधि का हमारा चौथा प्रकार होता है यण संधि, ठीक है। छोटी, बड़ी, उ उ एंड ऋषि का मेल यदि असमान स्वर से होता है, असमान मतलब जो उससे मिलते जुलते नहीं, असमान से होता है, तो ई ई का क्रमशः य, उ उ का व और ऋषि का र बन जाता है। कैसे समझ में आएगा, एग्जाम्पल देख लो। अनु प्लस इत, तो क्या हो गया, अनु प्लस इत। इसमें आपने देखा मिलते जुलते स्वर तो नहीं, पहले छोटा बड़ा मिल रहा था या आ उ मिल रहा था, तो थोड़े इजी इजी लेटर बन रहे थे, अब थोड़े अलग बन रहे हैं, तो इसको इसीलिए कहते हैं इसको कि जिसका असमान स्वर, असमान मतलब एक दूसरे से मिलते ना हो। तो अनु प्लस इत तो क्या हो गया, अन्वित। ऐसे अनु प्लस एषण तो क्या हो गया, अन्वेषण। प्रित प्लस आदेश तो पित्रादेश, ठीक है। तो इसमें क्या है, लेटर चेंज हो गए, इसमें जो हमारे स्वर थे उनमें बदलाव आ गए, तो इसमें अलग तरीके के स्वर, मतलब दो अलग तरीके के, बिल्कुल अलग तरीके से जो एक दूसरे से बिल्कुल समान नहीं है उनको जोड़ा जाता है, तो नया जो स्वर बनता है उसमें उसकी वजह से वर्ड जो हमारा बनता है, क्रिएट होता है, वो भी बिल्कुल अलग हो जाता है, इसीलिए इसको यण संधि कहा जाता है। जैसे आ और ई के मिलने से य बन जाता है, तो एग्जाम्पल देखो, यदि प्लस अपि तो यद्यपि, अपि सॉरी अति प्लस आवश्यक अत्यावश्यक, ठीक है, अति प्लस उत्तम अत्युत्तम, उसके अति उत्तम, उसके बाद है अनु प्लस आय अन्वय, तो ये हो गया हमारा यण संधि। अब हम देख लेते हैं अयादि संधि। अयादि संधि ए ए ओ औ का मेल किसी स्वर किसी अन्य स्वर के साथ होने से ए यानी कि ए में एक आई में या ओ औ में औ आओ में बदल जाते हैं, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल देखो, आ और अ, ए और अ के मिलने से य बन जाता है, तो ने प्लस अन तो क्या बन गया, नयन। ने प्लस अन नयन बन गया। आपने देखा ने में ए की मात्रा है, ठीक है, और अन में अ, तो ए और अ मिलके क्या बन गया, या बन गया, तो नयन बन गया। ऐसे ही गए और अक, गए में ए की मात्रा है, किसकी मात्रा है, ए की मात्रा है, यानी कि बड़ा ए इसमें, और अक में छोटा, तो बड़ा ए और छोटा मिलके क्या बन गया, य बन गया, तो गायक। समझ गए आप। ऐसे ही देखो भो प्लस अन तो क्या हो गया, भो प्लस अन तो भवन, सॉरी भवन, ठीक है। ओ और अ मिलके क्या बन गया, व बन गया। ओ और अ मिलके क्या बन गया, वा बन गया। तो भो में ओ की ओ है और अन में अ है, तो दोनों मिला के भवन यानी वा बन गया, ठीक है। ऐसे ही भौ प्लस उक, भौ में अ है और उक में छोटा उ है, तो अ और उ मिलके क्या बन गया, बड़ा उ, ठीक है। तो उ में छोटे उ की मात्रा यानी कि भावुक बन गया। यहाँ तक समझ गए आप। तो ये था हमारा आज का संधि। अगर संधि में कोई डाउट या कंफ्यूजन है तो आप हमसे पूछ सकते हैं। इस पे बेस्ड आपको दो क्वेश्चन दिए गए, निम्नलिखित विच्छेद किए गए शब्दों को संधि कीजिए तथा संधि का नाम लिखिए। तो आपको क्या करना है, संधि विच्छेद ऑलरेडी दे रखा है, पहले आपने इसका इसको मिक्स करके क्या बनेगा, संधि क्या बनेगी वो आपको बताना है, और कौन सी संधि है वो उसका नाम भी बताना है, तो वो अब हम सॉल्व करेंगे। उसके बाद है निम्नलिखित संधि का विच्छेद कीजिए, इसमें आपको शब्द दे रखा है, सिर्फ इसका संधि विच्छेद करके दिखाना है, ठीक है। तो ये है हमारे दो शब्द जिसको अभी हम सॉल्व करने, दो क्वेश्चन जो हम सॉल्व करने जा रहे हैं।
और मैंने इतना टाइम वेस्ट किया है आपको समझाने के लिए, तो आपको क्या करना है, इसको अगर आपको कोई डाउट या कंफ्यूजन होता है तो मुझसे पूछना है सामने से आके, ठीक है, कि आपको ये चीज नहीं समझ में आई है या आपको समझ में आई है तो आपको कमेंट करके बताना है कि आपको समझ में आ गया है, ठीक है। क्योंकि संधि एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, बट थोड़ा सा डिफिकल्ट है, इसको ध्यान से समझेंगे तभी आपको समझ में आएगा, ठीक है। और सिर्फ क्वेश्चन सॉल्व करना इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि संधि एक ऐसा टॉपिक है, अगर आपने बिना सॉल्व किए आंसर लिए और लिख दिए आपने, तो अभी तो आप आंसर लिख देंगे बट फ्यूचर में आप नहीं कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि एग्जाम में जरूरी थोड़ी ना यही टॉपिक आएगा, यही शब्द आएंगे, वहां तो कोई नया शब्द पूछा जाएगा, वहां आप कर ही नहीं पाएंगे। तो अगर आपको एग्जाम के वर्ड को सॉल्व करना है और स्कोर करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए सिर्फ एक चीज करनी पड़ेगी, इस टॉपिक को समझना पड़ेगा। तो अगर आपको ना समझ में आए, इस वीडियो को दो बार देखिए, तीन बार देखिए, चार बार देखिए, ठीक है, फिर आपको बेहतर तरीके से समझ में आ जाएगा। फिर भी डाउट हो रहा है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। अच्छा, कुछ बच्चों की कंप्लेन ये होती है कि मैम वीडियो जो है वो क्लियर नहीं आ रही है, तो मुझे समझ में नहीं आ रहा है। तो आपको क्या करना है बेटा, वीडियो जो है वो रेजोल्यूशन की वजह से अप डाउन होती है। आपको क्या करना है, आपकी वीडियो के राइट हैंड साइड पे थ्री डॉट्स हैं, ठीक है, तो आपने क्या करना है, उस डॉट को क्लिक करना है। थ्री डॉट्स है, उसको क्या करना है, क्लिक करना है। जब आप उस पर क्लिक करोगे तो कुछ तीन चार ऑप्शंस आ जाएंगे, उसमें सेकंड ऑप्शन होगा क्वालिटी, आपने क्वालिटी को क्लिक करना है, उस पर फोर एटी को क्लिक कर देना है, ठीक है। उस पर क्वालिटी में लिखा होगा ना टू फोर्टी, थ्री सिक्सटी ऐसे करके, तो जो सबसे लास्ट है फोर एटी उसको क्लिक कर देना है। उसको क्लिक करने के बाद अपना वीडियो आप देखोगे तो आपको वीडियो बिल्कुल क्लियर दिखाई देगी, ठीक है। रेजोल्यूशन हाई करने से वीडियो बिल्कुल क्लियर हो जाएगी, रेजोल्यूशन लो करने से वीडियो जो होती है वो थोड़ी ब्लर हो जाती है। तो इस बात का आपको ध्यान रखते हैं, इससे आपको वीडियो क्लियर दिखाई देगी और समझ भी आएगी। तो चलिए इस सॉल्व करते हैं आप इसके आंसर्स। तो ये है हमारे आंसर्स। पहला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित विच्छेद किए गए शब्दों को, शब्दों की संधि कीजिए तथा संधि के नाम लिखिए। तो संधि विच्छेद आपको दे रखा है, संधि और संधि का नाम मैंने आपको दे रखा है। आप चाहें तो यहाँ से स्क्रीनशॉट लेके भी आंसर लिख सकते हैं और आप चाहें तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें और वहां पर आप सभी सब्जेक्ट्स के आपको हर एक टॉपिक के आंसर्स प्रोवाइड हो जाएंगे। आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है टेलीग्राम का, उस लिंक को जैसे ही क्लिक करेंगे आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर आ जाएंगे और वहां से हमारे चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, MuDita IAS WaRriors, ठीक है। देखिए संधि शब्द क्या दे रखा है, महा प्लस आशय, ठीक है, महा प्लस आशय तो क्या बन गया संधि, इसकी संधि बनी महाशय। कौन सी संधि है इसमें, दीर्घ संधि है, ठीक है। ऐसे ही गंगा प्लस उर्मी, ठीक है, गंगोर्मी, तो इसमें कौन सी संधि है, गुण संधि है। देव प्लस ऋषि, देव ऋषि, तो इसमें क्या हो गया, गुण संधि है। पृथ्वी प्लस ईश, पृथ्वीश, ये है दीर्घ संधि। गिरी प्लस इंद्र, गिरीन्द्र, ये है दीर्घ संधि, ठीक है। तो ये है आज का आपका आंसर नंबर वन। चलिए आंसर नंबर टू देख लेते हैं। निम्नलिखित का संधि विच्छेद कीजिए, इसमें आपको संधि विच्छेद करना है, ठीक है। तो यद्यपि का संधि विच्छेद क्या होगा, यदि प्लस अपि, तो क्या बन जाएगा, यद्यपि। ऐसे अन्वेषण का हमने अभी एग्जाम्पल में भी पढ़ा था, अनु प्लस एषण, तो अन्वेषण बन जाएगा, ठीक है।
ऐसे ही वन औषधि, ये भी हमने अभी एग्जाम्पल में पढ़ा था, वन प्लस औषधि तो वन औषधि। ऐसे ही गिरीश, ये भी हमने एग्जाम्पल में पढ़ा था, गिरी प्लस ईश गिरीश। तो ये हैं आज के हमारे आंसर्स। अब सभी बच्चों को अगर हमारा वीडियो पसंद आता है तो उसको लाइक जरूर करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब जरूर करें। यदि आप सब्सक्राइब करेंगे तो जैसे ही हमारी अगली वीडियो अपलोड होगी आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा और आपको वीडियो इजीली मिल जाएगी, आपको वीडियो ढूंढनी नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें। बेल आइकन प्रेस करने से आपको वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत आ जाएगा। जैसे ही अपलोड करेंगे हम वीडियो, आपकी यूट्यूब पे एक रेड डॉट आ जाएगा, उसको क्लिक करेंगे तो आपको दिख जाएगा कि वीडियो अपलोड हो गई है, तो आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा या इधर उधर पूछना नहीं पड़ेगा, ठीक है। और हमारी वीडियो में एक स्पेशलिटी आपके लिए ये भी होती है कि हमारी वीडियो, हमारे चैनल पे कोई भी टॉपिक आपको सिर्फ आंसर नहीं बताएंगे हम, हम आपको पहले समझाते हैं, टॉपिक को पढ़ाते हैं, उसके बाद आंसर बताते हैं। और फिर भी किसी बच्चे को डाउट होता है तो वो हमसे पूछता है और हम उसके डाउट को भी क्लियर करते हैं, उसको आंसर करते हैं। तो अगर आपको टॉपिक को पढ़ना है, समझना है, तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। क्योंकि यदि आप हमें सब्सक्राइब करेंगे तो हमें मोटिवे-, मोटिवेशन मिलेगा और हम आगे आपके लिए और अच्छी वीडियोस बनाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। थैंक यू सो मच बच्चों, बाय बाय।